असलाम अलेकुम मेरा नाम है शरजील दोस्तों आपने रिसेंटली ओपो की तरफ से ओपो रेनो टू सिरीज देखी पाकिस्तान के अंदर जो के काफी जादा सुसेस्फुल थी काफी जादा लोगों ने इसको पर्चेस किया क्योंकि वो प्राइस टेक भी काफी अच्छा था और इंप्रेसिफ लुक भी था और अब ओपो की तरफ से आप ओपो रेनो 3 को देखेंगे पाकिस्तान के अंदर में भी बहुत जल इसको लांच किया जाए अभी चाइना के अंदर ओपो रेनो 3 सिरीज को लांच कर दिया गया जिसके अंदर टोटल दो मोबाइल फून है ए अस्तौर पर प्राइस टैक भी काफी ज़ादा इंप्रेसिफ रखा गी है वीडियो में आगी चलने से पहले इचलने को लाइक कर दें टैनल को लाजर सब्सक्राइब कर दें और साल साल नोटिवीकेशन बेल पर क्लिक कर दें दोस्तों यहां पे की स्पैसिफिकेशन की बा और इस mobile phone की अगर build की बात करें तो यहां पर आपको glass की build देखने को मिलेगी front side और back side दोनों पर आपको corning grow glass 5 की protection देखने को मिलेगी और इसका जो frame है वो aluminium का है इसके लवा total 4 color variant आपको देखने को मिलेंगे जिसके अंदर white, black और sterry night blue और साथ में sunrise impression नाम का एक color है करें तो यहां पर media tech की तरफ से आने वाला अब तक का latest chipset इस्तमाल किया जाएगा जो के recently launch हुआ था और यह media tech की तरफ से 5G chipset है और यहां पर आपको performance काफी तद अच्छी देखने को मिलेगी क्योंकि यह 7 nanometer के fin fat के उपए based है और यहां पर 5G की support भी मौजूद है इसके लावा जब पाकिस्तान के अंदर यह device आएगी तो definitely आपको 5G chipset देखने को नहीं मिलेगा तो chances है कि इदर आपको snapdragon 855 देखने को मिल जाए या पर इसी का कोई alternative chipset देखने को मिलें यहां पर जो अभी chipset इस्तमाल किया गया है इसका जो model number है वो है MT6885Z इसके लावा यहां पर आपको दो RAM ROM के वेंट देखने को मिलेंगे पहला 8GB और 128GB और दूसरा 12GB और 128GB अब इतनी जादा RAM की आपको actually need है भी या नहीं इसके उपर मैंने separate video बनाए विए i button के अंदर link आ रहा होगा उसको लाज़मी watch कर लेगा आपको idea हो जाएगा कि आपको किती RAM वाले smartphone purchase करना चाहिए अगर इस वाल फून की camera section की बात करें तो यहां पर आपको 64MP का caught camera setup देखने को मिलेगा साथ में 8MP का ultra white lens लगाया गिया है 2MP का depth sensor लगाया गिया है और साथ में 2MP का macro lens लगाया गिया rear side के camera में आपको 4K recording की option देखने को मिल जाएगी इसके लाओ selfie camera की बात करें तो आपको 32MP का selfie camera देखने को मिलेगा और यहां पर बहुत ही अफसुसक्राइब परड़ा है कि ओपो रेनो की जो एक किलास होती थी कि आपको shark fin camera मिलता था वो चीज ओपो रेनो 3 के अंदर खतम कर दी गई है और आपको यहां पर वही dew drop notch देखने को मिलेगी अब मुझे नहीं मालूम ऐसा क्यों किया गया है लेकिन फिर भी अगर वो shark fin look मिलता तो काफ़ी जादा impressive था और काफ़ी जादा unique था इसके लावा यहां पर आपको 4025 मH की बैटरी देखने को मिलेगी और साथ में 30 वाट की fast charging देखने को मिलेगी और OPPO के मताबिक आप अपने mobile phone को 20 मिनट के अंदर 50% तक चार्ज कर सकते हैं और basic features के अंदर आपको type C की connectivity देखने को मिल जाएगी color OS 7 देखने को मिल जाएगा Android 10 पे based है इसके लावा जहां तक expected price की बात है तो जब भी यह smartphone पाकिस्तान में launch होता है तो इसकी starting price 90,000 होगी और अपर वेरिंट की price इससे थोड़ी जादा होगी और launch date के अभी फिलहाल कोई confirmation मौजूद नहीं है लेकिन बहुत जल्द इसको पाकिस्तान में भी launch किया जाएगा इस mobile phone के होआले से कोर भी news आती है launch date के होआले से pricing के होआले से तो मैं आपको इस चैनल के ओपडेट कर दूँगा तो इस चैनल को लाजमी सबस्क्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो आपके खिया लगएगा इससे शर्जी साइनिंग आफ अफ अल्लाहापिस